जय हिंद दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए 20 मजेदार सवालों और उनके जवाबों के साथ में उपस्थित हूं। आप लोग बने रहे हमारे वीडियो के अंत तक। चलिए बढ़ते हैं अब सवालों की ओर। आपका पहला सवाल है, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है ए बादल, बी बुलबुल, सी चेतक, डी शेरा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चेतक। आपका अगला सवाल है, कौन सा पक्षी कभी घोंसला नहीं बनाता है? आपका ऑप्शन है ए उल्लू, बी तोता, सी कोयल, डी कबूतर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कोयल। आपका अगला सवाल है, किस जीव का दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है? आपका ऑप्शन है ए सांप का, बी मछली का, सी चींटी का, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चींटी का। आपका अगला सवाल है कि किस राज्य में लोग सांप के तेल से सब्जी बनाते हैं? आपका ऑप्शन है A Kerala, B Sikkim, C Orissa, D Chhattisgarh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सिक्किम। आपका अगला सवाल है, प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? आपका ऑप्शन है ए 18 वर्ष, बी 21 वर्ष, सी 35 वर्ष, डी 25 वर्ष। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न कवर किए हैं। इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 25 वर्ष। आपका अगला सवाल है, नाना रेलवे स्टेशन किस राज्य में है? आपका ऑप्शन है A Rajasthan, B Orissa, C Bihar, D Tamil Nadu. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए राजस्थान। आपका अगला सवाल है, लाल किला में कितने कमरे हैं? आपका ऑप्शन है ए 2 कमरे, बी 8 कमरे, सी 6 कमरे, डी 5 कमरे।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी छह कमरे। आ, आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में आधार कार्ड नहीं बनता है? आपका ऑप्शन है ए जम्मू कश्मीर में, बी पंजाब में, सी केरल में, डी उत्तराखंड में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। आपका अगला सवाल है, सबसे सस्ता सोना कहाँ मिलता है? आपका ऑप्शन है A Maldives, B Britain, C Hong Kong, D Bharat. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी हांगकांग। आपका अगला सवाल है, कौन सा बादशाह सप्ताह के सातों दिन अलग अलग रंग के कपड़े पहनता था? आपका ऑप्शन है A Akbar, B Babur, C Humayun, D Shahjahan. साथियों, अगर आपको इन सवालों को पहले से पता हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं और साथ में वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी हुमायूं। आपका अगला सवाल है, खुशबुओं का शहर नाम से किसे जाना जाता है? आपका ऑप्शन है ए राज को, बी मैसूर को, सी शिमला को, डी बरेली। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए राज को। आपका अगला सवाल है, दुनिया में सबसे ज्यादा डाकघर किस देश में है? आपका ऑप्शन है A Bhutan, B America, C Bharat, D Bangladesh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी भारत। आपका अगला सवाल है, मच्छर किस ब्लड ग्रुप वालों को सबसे ज्यादा काटता है? आपका ऑप्शन है ए शून्य blood group, B A blood group, C B blood group, D A B blood group. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए शून्य ब्लड ग्रुप। आपका अगला सवाल है, ताजमहल को बनाने में कितना समय लगा था? आपका ऑप्शन है ए बीस साल, बी बाईस साल, सी चौबीस साल, डी तीस साल।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी 22 साल। आपका अगला सवाल है, सबसे ज्यादा जीने वाला प्राणी कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए हाथी, बी कछुआ, सी जिराफ, डी मनुष्य। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कछुआ। आपका अगला सवाल है, विश्व में सबसे पहले शादी किसने की थी? आपका ऑप्शन है ए राम और सीता, बी अनिल और अंतरा, सी मनु और शतरूपा, डी सूरज और राधा। साथियों, देखते हैं कि आप कितने जवाब दे पाते हो। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मनु और शतरूपा। आपका अगला सवाल है, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? आपका ऑप्शन है A Manipur, B Nagaland, C Kerala, D Arunachal Pradesh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। आपका अगला सवाल है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? आपका ऑप्शन है A Devanagari, B Roman, C Persian, D Pali. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए देवनागरी। आपका अगला सवाल है, किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए तेईस दिसंबर, बी अट्ठाईस फरवरी, सी चौदह मार्च, डी पाँच अगस्त। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए तेईस दिसंबर। आपका अगला सवाल है, गौतम बुधवार को बोधगया में किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ? आपका ऑप्शन है ए जामुन के, बी पीपल के, सी अनार के, डी बरगद के। साथियों, अगर आपको इन सवालों को पहले से पता हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं और साथ में वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पीपल के।